Hello and welcome to my channel, मैं रोहित और मैं स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल रोहित की कक्षा में। तो जेईई मेंस के रिजल्ट आते ही झारखंड में एडमिशनों का दौर शुरू हो गया है। स्टूडेंट्स बीटेक के एडमिशन के लिए अलग अलग कॉलेजेस ढूंढ रहे हैं, college reviews देख रहे हैं, अपने रिलेटिव से पूछ रहे हैं कि कौन से कॉलेजेस अच्छी होनी चाहिए, कौन से कॉलेज में हम एडमिशन ले सकते हैं, हमारी इतनी मार्क्स आई तो क्या हमें ये कॉलेज मिलेगा। क्योंकि सबका फर्स्ट प्रायोरिटी तो यही होता है यार कि वो बी I T Sindri में एडमिशन ले, और बी I T Sindri सबके लिए तो नहीं है। जिनके कम मार्क्स आए हैं तो वो भी दूसरे कॉलेजेस में एडमिशन लेने का, अच्छे कॉलेजेस में एडमिशन लेने का उनका जो ये इस बार का सपना शायद पूरा हो सकता है, क्योंकि जेईई मेंस में जितने भी स्टूडेंट्स थे उन्होंने सबने एग्जाम नहीं दिया। आपने भी रोज सुना ही होगा कि करीबन आज इतने स्टूडेंट्स नहीं आए, आज उतने स्टूडेंट्स नहीं पहुंचे एग्जाम देने। तो इस बार अगर किसी किन्हीं स्टूडेंट्स का कम नंबर आया, उनके पास भी मौका है कि वो अच्छे कॉलेज इस बार एक्वायर कर सकते हैं। तो मैं उसी चीज़ों को सहूलियत देने के लिए मैंने बी I T Sindri के ऊपर कॉलेज रिव्यू निकाला है। आप जाके देख सकते हो हमारे प्लेलिस्ट के सेक्शंस में, बीटेक कॉलेज में या फिर वीडियोस में जाके देख सकते हो। एम I T university Ranchi के ऊपर भी वीडियो निकाला, आप वो भी देख सकते हो। और बी I T Sindri के बाद जो तीन कॉलेजेस हैं जहां सबसे ज़्यादा एडमिशन होते हैं, उनमें से एक है ramgarh engineering college, एक है dumka engineering college और एक है chaibasa engineering college. इन सब कॉलेजेस में क्यों ज़्यादा एडमिशन होती है, इसके लिए आपको पूरा वीडियो देखना होगा, क्योंकि इन सब कॉलेजेस में दो तरह की सीट चलती है, फ्री सीट, पेमेंट सीट। अब ये क्या सीटें हैं, फ्री सीट पेमेंट सीट में किस तरह एडमिशन होता है वो आपको आगे के वीडियो में पता चलेगा। लेकिन ये चीज तो बिल्कुल क्लियर है कि बी I T Sindri में तो सबका एडमिशन सबका नहीं पॉसिबल है, लेकिन जो भी स्टूडेंट्स के होंगे उनके अच्छे मार्क्स होंगे। लेकिन जिनका कम मार्क्स है उनके पास मौका है कि ये सब तीन कॉलेजेस रामगढ़, दुमका और chaibasa engineering college में फ्री सीट लेने का बहुत ही सुनहरा मौका है, क्योंकि इस साल स्टूडेंट्स बहुत कम गए हैं जेईई मेंस का एग्जाम देने के लिए, जिससे मेरिट लिस्ट जो बन के आएगी jceceb की, ऑनलाइन काउंसलिंग की, जो भी मेरिट लिस्ट आएगी झारखंड के स्टूडेंट्स की, उनमें स्टूडेंट्स की मात्रा कम देखने को मिलेगी और उनमें हर स्टूडेंट्स को मौका मिलेगा कि वो अच्छे से अच्छे कॉलेज पहुंच सके। तो दुमका और रामगढ़ की वीडियो आगे आएगी इस वीडियो के बाद। आज हम लोग chaibasa engineering college के बारे में जानते हैं और जो जो फ्री सीट और पेमेंट सीट के बारे में उस पर भी डिस्कस करते हैं। और मैं आपको बताता हूँ एक सेपरेट वीडियो हम लोग लाएंगे जिसमें हम आपको ऑनलाइन काउंसलिंग कैसे अटेंड करना है, प्रायोरिटीज कैसे रखनी है, क्योंकि सबके लिए बी I T Sindri नहीं है। जिन स्टूडेंट्स का कम मार्क्स आया है तो वो लोग कैसे प्रायोरिटी सेट करें ताकि उन्हें Ramgarh engineering college, Dumka engineering college और chaibasa engineering college की फ्री सीट मिल सके, क्योंकि प्रायोरिटी सेट करना सबसे इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ ये सबको नहीं आता, जिनको आता अच्छी बात है, जिनको नहीं आता, जो इस साल पहली बार अटेंड करेंगे उनको समझाने के लिए हम एक सेपरेट वीडियो लाएंगे जिसमें आपको हम लोग दिखाएंगे कि ऑनलाइन काउंसलिंग आपको अटेंड कैसे करनी है। क्योंकि अगर किन्हीं स्टूडेंट्स का पैंतीस, चालीस, पैंतालीस, पचास के आसपास है, उन सबको लग रहा होगा कि हम भी बी I T Sindri ले सकते हैं, लेकिन अगर आप पहले बी I T Sindri को रख दोगे तो क्या है ना कि जो अच्छे कॉलेजेस जो नीचे आपसे छूट रही हैं, जैसे ये सब कॉलेजेस की फ्री सीट वो आपके हाथ से निकल जाएगी, तो उसके लिए सेपरेट वीडियो आएगी।
हम लोग chaibasa engineering college में आगे बढ़ते हैं। तो कॉलेज झारखंड के गवर्नमेंट की तरफ से बनाई गई है, ठीक है, लेकिन चलाती इसे टेक्नो इंडिया और एफिलिएटेड जे यू टी से है, ठीक है। तो इसके वजह से इसके यहाँ दो तरह की सीट्स चलती हैं, पेमेंट और फ्री सीट। एस्टैब्लिश दो हज़ार तेरह में हुई थी और जैसा कि मैंने बताया गवर्नमेंट ऑफ झारखंड की तरफ से बनाई गई है और run by Techno India Kolkata, affiliated J U T Ranchi. पांच तरह की स्ट्रीम्स यहाँ पे हैं, E C E, C S E, electrical, civil और मैकेनिकल। आप इनमें से कोई ब्रांचेस ले सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, इनका ये एक कल्चरल फेस्ट है जो जेफायर है और टेक्नो फेस्ट जिनका नाम है नवकृति, ठीक है। ये दो तरह के फेस्ट यहाँ भी होते हैं। ये इनका क्लासरूम्स है यार, ये इमेजेस आप देख सकते हो, इनका एडमिन ब्लॉक है, ठीक है। दो तरह के सीट्स पे हम बात कर लेते हैं, फ्री सीट और पेमेंट सीट। क्या है, फ्री सीट में आपको गवर्नमेंट कॉलेज की सुख मिलेगी, मतलब गवर्नमेंट कॉलेज का मजा आएगा क्योंकि फीस गवर्नमेंट कॉलेज जितनी लगेगी, और पेमेंट सीट में आपको करीबन साल का साठ हजार के करीबन आपको लगेगा, ठीक है। तो फ्री सीट में फायदे ये हो जाते हैं कि वो गवर्नमेंट सीट की फी पेमेंट करनी पड़ती है जो कि बी I T Sindri जितनी फीस होगी, ठीक है। तो ये सब सीट्स लेनी तभी आपके लिए पॉसिबल है फ्री सीट। ये तीन कॉलेजेस में, चाईबासा, रामगढ़ और दुमका में फ्री सीट तभी मिलती है जब आपके नंबर्स अच्छे होंगे। और इस बार उन स्टूडेंट्स के पास भी मौका है जिनके मार्क्स कम आए हैं, उनके पास भी मौका है कि वो प्रायोरिटीज को सही ढंग से सेट करें ताकि उनके उनको इन सब कॉलेजेस मीन्स रामगढ़, दुमका और चाईबासा के free seats मिल सके। उसके लिए आपको प्रायोरिटी सही ढंग से सेट करनी है। उस पर हम एक सेपरेट वीडियो लाएंगे जिसमें आपको समझ में आएगा कि अगर मेरे इतने मार्क्स हैं तो मुझे फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ में कौन कौन कॉलेजेस की कौन कौन ब्रांचेस रखनी चाहिए, तो उस सेपरेट वीडियो में। तो जैसा कि मैं आपको समझ में आ ही गया हो कि फ्री सीट और पेमेंट सीट में क्या फर्क है। फ्री सीट आपको अच्छे मार्क्स लाने के बाद ही मिलेंगी, पेमेंट सीट में थोड़ा ऊपर नीचे हो सकता है, लेकिन फ्री सीट में आपको बेस्ट नंबर्स होने चाहिए ना, तभी आपको फ्री सीट मिलेगी। और लेकिन कभी कभी ये भी देखा जाता है कि कम मार्क्स वाले स्टूडेंट में फ्री सीट ले जाता है। क्यों? क्योंकि ऑनलाइन काउंसलिंग को सबको अटेंड करने का तरीका नहीं पता है। सबको ही तो सबको बी I T Sindri सबसे पहले वन टू थ्री फोर में रख देगा, हर एक ब्रांच उसके जितने भी ग्यारह ब्रांचेज हैं। लेकिन अगर कोई पहले ही इन सब कॉलेजेस के फ्री सीट के ब्रांचेस को ऊपर में अपने फर्स्ट प्रायोरिटी में रख देगा तो उसके उससे आसानी हो जाएगी उन सब कॉलेजेस में फ्री सीट पकड़ने में। तो वो कैसे पकड़ना वो हम लोग समझाएंगे आगे के वीडियोज में, एक सेपरेट वीडियो में। आगे बढ़ते हैं इस कॉलेज के रिव्यू में। फैसिलिटीज में तो कोई कमी आपको मिलेंगी नहीं, बीटेक कॉलेज है तो आपको लैब्स, क्लासरूम्स, प्रॉपर आपको वर्कशॉप्स, ये सब इंडक्शन प्रोग्राम्स, ये जो भी चीज़ें होंगी आपको वो सब मिलनी ही है, ठीक है। सेमिनार्स होते ही रहेंगे, बीटेक कॉलेज है, वेबिनार्स होते ही रहेंगे, इवेंट्स होते रहेंगे, जैसे कि कल्चरल फेस्ट मैंने आपको बताया, जेफायर चाईबासा का, और टेक्नो फेस्ट है नवकृति, तो ये सब चीज़ें होती रहेंगी। कैंपस में गेट ट्रेनिंग्स, गेट क्लासेस होते रहेंगे, हॉस्टल्स आपको मिलेंगे ही, गर्ल्स के अलग हॉस्टल है, जूनियर्स के अलग हॉस्टल है, सीनियर्स के अलग हॉस्टल है बॉयज़ में, तो ये सब सीन्स होते रहेंगे। मेस होगा ही, कैंटीन होगा ही। एडमिशन प्रोसीजर मैं आपको सिंपली समझा देता हूँ। एडमिशन प्रोसीजर तो आपको पता ही है, फर्स्ट ईयर में अगर कोई एडमिशन लेता है बीटेक कॉलेज में अगर कोई फर्स्ट ईयर में एडमिशन लेगा तो उसको ट्वेल्थ पास तो सबसे पहले मिनिमम पास होना ही होगा, और अगर कोई रिजर्वेशन कैटेगरी में है तो उसे थर्टी फाइव परसेंट ही उसके लिए मिनिमम कैटेगरी होगी पास होने की। लेकिन आपको पी सी एम में फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ में पास होना होगा। केमिस्ट्री का ऑप्शन रखा जाता है, केमिस्ट्री की जगह आपके पास कंप्यूटर साइंस भी हो सकती है तो चलेगा, लेकिन आपको ट्वेल्थ पास होना होगा मिनिमम क्राइटेरिया। क्योंकि झारखंड क्योंकि झारखंड में जो एडमिशंस होती हैं वो अब जेईई मेंस के थ्रू होती हैं, और फर्स्ट ईयर में आपको जेईई मेंस के थ्रू ही आपको इन सब कॉलेजेस या झारखंड के कोई भी कॉलेजेस जो सरकारी हैं या फिर सेमी गवर्नमेंट है उन सब में एडमिशंस मिलेगा जेईई मेंस के थ्रू। लेकिन सेकेंड ईयर में आने के लिए आपको डिप्लोमा पास होना होगा, बी एस सी पास होना होगा, ठीक है। ये मतलब डिप्लोमा पास आउट स्टूडेंट्स के लिए एक अलग एग्जामिनेशन होता है जो लैटरल एंट्री कहलाता है, इंजीनियर एंट्रेंस कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन। उस पर हमने चार पार्ट वीडियो बनाया, वो भी आप जाके देख सकते हो। तो अभी हम लोग का मेन फोकस है फर्स्ट ईयर वाले स्टूडेंट्स के लिए कि एडमिशन प्रोसीजर मैंने आपको सिंपली समझाया। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यही है कि इन सब कॉलेजेस में अगर आपको free seats चाहिए, झारखंड के थ्रू आप कॉलेजेस में आ रहे हैं जे सी एस बी के थ्रू, तो सबसे पहले तो आपको झारखंड का रेसिडेंशियल होना चाहिए, मतलब आवासीय होना चाहिए। और अगर आप किसी कास्ट के थ्रू रिजर्वेशन कैटेगरी के थ्रू आ रहे हैं तो कास्ट का वो कास्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए। तो ये सब चीजें मायने रखती हैं। एडमिशन प्रोसीजर समझ में आ गया। ट्वेल्थ पास तो होना ही होगा, किसी भी सब्जेक्ट में बैक आपको नहीं होना, जो मेन सब्जेक्ट्स है जैसे कि फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ, इंग्लिश, ये सब सब्जेक्ट्स में आपको बैक नहीं होना चाहिए, ठीक है। एडमिशन प्रोसीजर सिंपल है, आपको समझ में आई होगा। जेईई मेंस क्लियर करना ही पड़ेगा, पॉजिटिव नंबर लानी होगी तभी आपका मेरिट लिस्ट में नाम आएगा। और मेरिट लिस्ट में कैसे काउंसलिंग अटेंड करना है ये आगे पता चल जाएगा। लाइब्रेरी आपको मिलेगी ही, सब तरह के प्रोग्राम्स होंगी। बात कर लेते हैं प्लेसमेंट पे। प्लेसमेंट में आप, ये उनकी ऑफिशियल वेबसाइट में दी हुई थी, मैं कुछ अपने तरफ से नहीं जोड़ के बता रहा हूँ। प्लेसमेंट की बातें उनकी ऑफिशियल वेबसाइट में जाकर गूगल करके देख लेना, chaibasa engineering college placement के कॉलम में जाना और देखना, ये ही चीजें उनके टॉप रिक्रूटर्स है। Their top recruiters of Chaibasa Engineering College are mention in this slide. ये जो स्लाइड मैं आपको जो भी दिखा रहा हूँ ये सब उनके ही दिए हुए चीजें हैं जो टॉप रिक्रूटर्स है। ये चीज उन्हीं के वेबसाइट में ये मेंशन थी कि तैंतीस कंपनियां अभी तक मार्च दो हज़ार उन्नीस तक विजिट की हैं, दो सौ छत्तीस स्टूडेंट्स का प्लेसमेंट हुआ है टिल मार्च ट्वेंटी नाइनटीन और चार point eight lakhs four point eight lakhs per annum highest package offer हुआ। ये उन्हीं के वेबसाइट में मेंशन है। अगर आपको भरोसा नहीं है तो आप जाके उनके वेबसाइट में देख सकते हो प्लेसमेंट के कॉलम में। तो ये चीजें थी जिसमें मैंने आपको बता दिया एडमिशन कैसे होगा, फ्री प्लेसमेंट कैसा है, फ्री और फ्री सीट और पेमेंट सीट में क्या आपको एडमिशन होंगी कि नहीं होंगी, कैसे आपको मार्क्स को प्रायोरिटीज को सेट करना, वो हम लोग अलग वीडियो में बनाएंगे सेपरेट, ठीक है, वो भी जल्दी आ रही है। आगे मैं आपसे कॉलेज में मिलूंगा जो कि dumka engineering college की होगी, जल्दी वो भी वीडियो आ रही है। तो इसी तरह हमें सपोर्ट करते रहें और हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन को जरूर दबाइएगा ताकि आपको अपडेट्स जल्दी मिल सके, क्योंकि अगर समय निकल जाएगी, काउंसलिंग अटेंड हो जाएगी, शुरू हो जाएगी तो आपको आगे वीडियोस देखने का कोई फायदा नहीं होगा। तो मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, सेफ रहें और सुरक्षित रहें।